हे गाइस, मैं हूं Tushar Sahu and welcome to my channel. आज हमारे पास में भाई एम्बिएंट लाइट है जो कि हम लोगों ने इंस्टॉल की है टाटा नेक्सॉन कार के अंदर। ये काफ़ी बढ़िया लाइट होती है जो कि गाड़ी के इंटीरियर को काफ़ी खूबसूरत बना देती है। तो यहाँ देखेंगे ये मेरे पास में एम्बिएंट लाइट का बॉक्स है जिसके अंदर आपको सारे वायर्स और लाइट्स मिल जाती हैं। और ये हमारी ब्लैक कलर की टाटा नेक्सॉन कार जिसके डैशबोर्ड पे और डोर्स पे इस लाइट का इंस्टॉलेशन किया जाता है। तो वीडियो में बना रहिए, अभी आपको बताऊंगा किस तरीके से पूरी गाड़ी के अंदर इंस्टॉलेशन किया जाता है इस एम्बिएंट लाइट का। यहाँ देखेंगे ये जो है ये एक तरीके का ट्यूब है, ये खाली रहता है, इसके अंदर लेज़र लाइट डाली जाती है जिससे जो लाइटिंग है वो काफ़ी बढ़िया हो जाती है। तो यहाँ देखेंगे बॉक्स के अंदर सारे वायर्स, केबल्स और ये कैनवास आपको मिल जाता है, अडाप्टर जिसे कहा जाता है, जो कि आपको काफ़ी बढ़िया रिस्पॉन्स देता है। साथ ही साथ हम बात करेंगे तो यहाँ देखेंगे यहाँ पर सारे आपको फ्यूज़ वगैरह भी मिल जाते हैं, यहाँ पर पिन वगैरह भी मिल जाती हैं, तो कनेक्शन करने में कोई दिक्कत नहीं जाती। अभी ये जो मेरे हाथों में देख रहे हैं ये जो फोर है ये एक तरीके का प्रोजेक्टर बोलना चाहिए या लेज़र बोलना चाहिए। ये जो लेज़र है इन दिए गए पाइप के अंदर जाते हैं और इससे लाइट आपको काफ़ी खूबसूरत दिखने लगते हैं। और रिमोट भी आता है इसके साथ में जिससे आप सारे कलर्स को ऑपरेट कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए इसे इंस्टॉल करने के लिए पूरी मैनुअल गाइड भी इस बॉक्स के साथ में आती है। और साथ ही साथ भाई इस एम्बिएंट लाइट को आप एप्लीकेशन जो मोबाइल एप्लीकेशन है प्ले स्टोर से उसकी तरह भी ऑपरेट कर सकते हैं। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से इसका लुक आता है। और मैं आपको बताऊं मैनुअल जो गाइड है वो यहाँ पर आपको दिया जाता है। इस क्यूआर कोड को आपको स्कैन करना है और साथ में जो इसकी सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन है प्ले स्टोर पे वो डाउनलोड करके आप इजीली लॉगिन करके आ, कभी भी अपने मोबाइल से जो एम्बिएंट लाइट है उसको ऑपरेट कर सकते हैं। तो ये सारी डिटेल आपको इस कैटलॉग के अंदर दी जाती है कि किस तरीके से आपको ऑपरेट करना है। जो मल्टी कलर्स है वो सारे के सारे इस एम्बिएंट लाइट के अंदर आपको मिल जाते हैं। तो ये मैनुअल गाइड भी आपको इस बॉक्स के साथ में कंपनी प्रोवाइड करती है। चलिए, तो ये हुआ हमारी अनबॉक्सिंग एम्बिएंट लाइट की। अब इसे इंस्टॉल कैसे किया जाता है तो यहाँ देखेंगे गाड़ी के अंदर जो डैशबोर्ड है, ये डोर हैंडल डोर है, इसके ऊपर पूरा इंस्टॉलेशन किया जाएगा। तो यहाँ आप देखेंगे इस डोर को पहले निकालना होता है। डोर पैड को निकालने के बाद में जो ट्यूब है जिसे ट्यूब कहा जाता है उस ट्यूब को पूरा का पूरा यहाँ पर लगाना होता है। अब यहाँ देखेंगे जो डैशबोर्ड है, डैशबोर्ड के ऊपर में भी इसका इंस्टॉलेशन किया है। जो वाइट कलर की आपको लाइन देखने को मिल रही है, पूरा का पूरा ट्यूब यहाँ पर इसके अंदर लगा दिया गया है। और जो लेज़र है वो लेज़र इसके अंदर जाएगा जिससे आपको काफ़ी खूबसूरत लाइटिंग देखने को मिलेगी। तो यहाँ आप देखेंगे नेक्सॉन गाड़ी है, डैशबोर्ड के ऊपर इसका इंस्टॉलेशन कर दिया गया है। वायर कनेक्शन अभी करना बाकी है, चारों डोर्स पे इसका कनेक्शन हो जाएगा और ये ब्लैक कलर की हमारी टाटा नेक्सन गाड़ी काफ़ी खूबसूरत लुक में आपको मिलेगी। तो कभी भी आप नाइट में ट्रैवल करते हैं तो इन लाइटों का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके में बहुत सारे कलर ऑप्शन रहते हैं। म्यूज़िक बीट के ऊपर भी ये ऑपरेट किए जा सकते हैं। यहाँ देखिए जो डोर पैनल है इसके ऊपर में भी ये लाइट वाइट कलर की दिख रही है, यहाँ पर लगा दी गई है। चारों डोर पैनल को निकाल कर फिर से लगाना होता है, जो कि यहाँ पर अभी काम चल रहा है। तो अभी आप देखिए ये जो लग, लगाना है, लगाने के बाद में आप देखिए जो डोर पैनल है यहाँ पर ये लाइट हमारी चालू हो गई है। काफ़ी खूबसूरत इसका लुक है और नाइट में बहुत ही शानदार इसका लुक हो जाता है। यहाँ डैशबोर्ड पे भी ये लग चुका है। अब यहाँ से है ना आप क्या कर सकते हैं, इसको ऑपरेट कर सकते हैं बाय रिमोट, और जैसे कि मैंने आपको बताया मोबाइल ऐप से भी इसको ऑपरेट कर सकते हैं। तो यहाँ मैं आपको अलग-अलग कलर्स दिखा के चालू करके दिखाता हूँ। तो डिफरेंट डिफरेंट कलर्स में आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी ये एम्बियंट लाइट। इसके अलावा आप गाने वगैरह प्ले कर रहे हैं तो म्यूज़िक के बीट पे भी ये ऑपरेट हो जाती हैं और बहुत ही शानदार लुक देती हैं गाड़ी के इंटीरियर में। तो यहाँ आप देख सकते हैं डैशबोर्ड पे ये पूरा का पूरा लाइट यहाँ पर लगा दिया गया है। डिफरेंट डिफरेंट कलर्स और डिफरेंट डिफरेंट मोड्स में आपको मिलेगी। तो यहाँ से देखिए, यहाँ से लेकर पूरा का पूरा जो लाइटिंग है काफ़ी खूबसूरत लुक के साथ में आ जाता है। तो इसे लगाने में काफ़ी मेहनत लगती है भाई, चार से पाँच घंटे लग जाते हैं, लेकिन जब रिज़ल्ट आपको मिलता है वो काफ़ी शानदार होता है। तो यहाँ आप देख सकते हैं लाइटिंग बहुत तेज़ लाइट है और जो मैंने आपको बताया था जो प्रोजेक्टर लेज़र है उसके थ्रू ये लाइटें इसके अंदर ऑपरेट होती है। तो ये डैशबोर्ड के यहाँ पर इंस्टॉल होगी, जो हमारे गेटें हैं, गेट है उस पर भी इसको इंस्टॉल कर दिया गया है। बैक साइड से और दिखा दूंगा आपको। तो यहाँ आप देख सकते हैं डैशबोर्ड काफ़ी लुकिंग वाइज काफ़ी बढ़िया है। और इससे भाई आप नाइट में जब भी ट्रैवल करें ना तो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। बैक वाले डोर पे भी लगाए हैं, छोटे ट्वीटर से उसके अंदर में भी लाइटिंग का फोकस आपको देखने को मिल जाएगा। तो आपके पास में कोई भी गाड़ी हो और उसको आपको इंटीरियर में ये लाइटिंग्स लगानी है जिसे एम्बियंट लाइट कहते हैं, तो ईजिली आप लगा सकते हैं। और आपको यदि ये चाहिए हो तो बिल्कुल हमसे कांटेक्ट भी कर सकते हैं, इसे हम आपको होम डिलीवर करा देंगे, आप अपनी गाड़ी के अंदर इसे इंस्टॉल करवा सकते हैं। तो बढ़िया और अच्छा इंटीरियर आपको एलईडी लाइट्स के साथ में करवाना हो तो ये एम्बियंट लाइट काफ़ी बढ़िया और यूज़फुल चीज़ है जो कि आपकी गाड़ी के इंटीरियर को काफ़ी बेहतर बना देती है। तो यहाँ आप देखेंगे ये हमारी जो गाड़ी है इसके अंदर इंस्टॉल कर दिया गया है। तो भाई वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और भाई चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं ऐसे नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।